हेलो दोस्तों स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल टार्केट सिविल सर्विसेस में तो दोस्तों आज है 10 जून 10 जून से जितने भी करेंट अफेस के कुशन बनेंगे सारे कुशन को इस वीडियो लेक्षे में हम डिस्कस करने वाले तो सबसे पहले हम देख लेते ज दोस्तों जगनात विद्यधर महापात्रा यहां पर करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 3 और आप देख सकते दोस्तों यह है जगनात विद्यधर महापात्रा जिने केंद्री प्रतिक्ष कर बोर्ड मतलब CBD के नए अधिक्ष के रुप में निउक्त किया गया है और य ख्याले नई दिल्ली में इस्तित है अब दोस्तों हमें स्टार्ट करते है कलके कोशन का रिविजन तो पहला कोशन है कि हाली में किस संगटन दोरा आई फेमिल या नाम का डेटाबेस लौंच किया गया है तो यह किसके दोरा लौंच किया है दोस्तों यह लौंच किया है इ तो यहां पर correct answer हो जाएगा option 4 उप्यूप तो एक और दो दोनों तो चलते हैं दोस्तों next question की और next question की 67 वे राश्टी फिल्म पुरुसकार 2021 में service list फिल्म राश्टी पुरुसकार किस फिल्म को दिया गया है तो यह दिया गया है दोस्तों water burial को यहां पर correct answer हो जाएगा option 1 जरूर करें अगला question है कि किस राश्टी की सरकार ने प्राण वायू देउता पेंसन योजना को सुरू किया है तो यह सुरू किया है जोस्तों हर्याना राश्टी की सरकार ने यहां पर correct answer क्या हो जाएगा option 3 अगले question के और चलते हैं तो question है कि देश के पहली electric vehicle city कौन सी बन गई है तो यह बन गई है दोस्तों के वड़िया यहां पर correct answer क्या हो जाएगा option 4 अगला question है कि विश्व सागर दिवस कब मनाया गया है तो यह मनाया गया है आट जुन को तो यहां पर right answer हो जाएगा option 2 अगले question के और चलते हैं तो question है दोस्तों कि विश्व रोजगार और सामाजिक outlook 2021 रिपोर्ट को किस ने जारी किया है तो इस रिपोर्ट को जारी किया है अंतराश्टी स्रम संगटन ने तो यहां पर correct answer हो जाएगा option 1 नेक्स्ट कोशन है कि संयुक्तिराश्ट महासावा के नए अद्धिक्ष कौन बने है तो यह बन गए दोस्तों अब्दूला साहीद यहां पर right answer हो जाएगा option 2 चलते हैं नेक्स्ट कोशन की और तो कोशन है कि हाली में चर्चा में रहा आतंगवाद संगटन बोको हराम किस देश से संबंधित है तो इसका जो संबंध है वो है दोस्तों नाइजीरिया से तो यहां पर right answer हो जाएगा option 4 और रिविजन का last कोशन है कि साथ जुन 2021 को किस food wall खिलाडी ने गोल करने में लियोनल मेसी का record तोड़ दिया है तो यह तोड़ दिया दोस्तों सुनिल छेतरी ने यहां पर right answer हो जाएगा option 1 अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के current face तो पहला कुशन के हाली में किस ने महिला की 10,000 मीटर मतलब 10 किलो मीटर दोड़ का नया word record बनाया है तो यह बनाया है दोस्तों सिफान हसन ने यहां पर correct answer हो जाएगा option 2 और आप देख सकते हैं दोस्तों यह है सिफान हसन जिनोंने हाली में 10,000 मीटर मतलब 10 किलो मीटर दोड़ का जो नया word record बनाया है तो दोस्तों यह जो सिफान हसन है यहां नीदरलेंड की रहने वाली है और इनका जो record है मतलब इन्होंने कितने समय में 10 किलो मीटर को तै किया है तो इन्होंने दोस्तों 29 मिनट 6 सेकेड में यह record अपने नाम किया है और यहां पर बात करें हम दोस्तों कि इन्होंने किसका record तोड़ा है तो इन्होंने तोड़ा है दोस्तों अलमाज आयना का तो दोस्तों सिफान हसन ने word record तोड़ा है अलमाज आयाना का इनका जो word record था मतलब जो इनका timing था तो मैं आपको बता दू ये 29 मिनट 17 सेकेंड था ये भी आपको याद रखना है और आपके लिए नेक्स कोशन है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अनियोजना का जो विस्तार है वो बढ़ा कर कब तक कर दिया है तो इसका जो विस्तार है दोस्तो वो कर दिया है नवंबर 2021 तक यहाँ पर करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा आप्शन 4 तो दोस्तो 25 मार्च 2020 को भारत में लॉगड़ॉन लगा दिया गया था और इसी समय मतलब 26 मार्च को भारत की वित मंत्री निर्मला सीता रमन ने एक योजना मतलब पीएम गरीब कल्यान अन योजना की सुरुवात की थी और इसमें क्या होता था दोस्तो पांच किलो गेहों या चावल दिया जाता था और यह सबसे पहले तीन महने के लिए मतलब अप्रेल माई और जून अप्रेल माई जून ये 2020 की बात कर रहा हूं दोस्तो ये पहले तीन महने के लिए चलाई गई थी फिर इसको आगे बढ़ाकर नौवंबर 2020 तक चलाया फिर दोस्तो क्या हुआ अब सेकिन लहर आई मतलब अप्रिल 2021 की बात कर रहा हूं में तो इसको पुनाँ सुरू करके अब इसे नौवंबर 2021 तक बढ़ा दिया गया है तो आपको याद रखना है दोस्तो कि जो प्रधान मंतिरी गरिप कल्यान अनि योजना ना है इसका विस्तार करके अब नौवंबर 2021 तक इसे बढ़ा दिया तो इसमें सिर्फ पर रहने वाला जो राज्य है वो है दोस्तों मद्ध्य प्रदेश यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ओप्चन टो तो यह जो एनिमिया होता है यहां ब्लड की कमे से मतलब खुन की कमे से होने वाला रोग है तो दोस्तों केंद्री स्वास्ते कल्यान मन्ति डॉक्टर हर्स वर्दन ने इस रिपोर्ट को जारी किया है और इस सुचकांक में अगर पहले स्थान की बात करें तो ये दोस्तों MP है मतलब मद्य प्रदेश है और सेकेंड पर है दोस्तों उडिशा और थर्ड पर याद रखना है आपको हिमाचल प्रदेश है और फूर्ट पर है हर्याना अगर हम बात करें दोस्तों 2019 की इसमें पहले स्थान पर रहा था हर्याना ये भी आपको याद रखना है और यहाँ पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं मद्य प्रदेश राज की जिसकी राजदानी भूपाल है और वर्तमान में यहां के मुख्य मंत्री सिवरासी चववान है बात करें यहां के गवर्नर की तो यह आनदी बेन पटेले और यहां के जो मुख्य नायदीश है वो मुहमद रफिक है यहाँ पर दोस्तों हम बात करें कि जो मध्य प्रदेश है इसकी स्थापना कब की गई थी तो इसकी स्थापना 1 नॉमबर 1956 को की गई थी और मध्य प्रदेश की जो लोग सवा सीड है वो 39, राज्य सवा सीड 11 और विधान सवा सीड 230 है और मद्यप्रदेश के जो पांच पड़ोसी राज्य है वो कौन-कौन से तो ये महरास्ट, चतिसगर्ड, उत्तरप्रदेश, राजिस्तान और गुजरात है और दोस्तों यहाँ पर हम बात करें मद्रप्रदेस के जो प्रमुक रास्टी उद्यान है वो कौन-कौन से है तो यह काना रास्टी उद्यान है माधो रास्टी उद्यान है बाधो गल रास्टी उद्यान है और पन्ना रास्टी उद्यान है और यहाँ पर मैं आपको बता तो कोशन है कि कि राज्ज की सरकार ने भारत रत्न और पद पुरुसकार की तरज पर पुरुसकार देने की गुसना किये तो यह गुसना किये दोसो अशम राज्ज सरकार ने यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन थर्ड तो दोसो जैसे कि हमारे भारत में भारत रतन, सर्वच नागरिक पुरुसकार है तो दोस्तों यहां पर हम बात करें कि जो अशम राजी की सरकार है इन्होंने भारत रतन और पद पुरुसकारों की तरजी पर पुरुसकार देने की घुसना की है तो यह किस प्रकार होगे यह हो कि दोस्तो अशम रतना, असम विभुशन, असम भुशन और अशम पदिश्री तो यह चार पुरुसकार देने की घोसना की है तो यहाँ पे दोस्तो हम बात करें कि जो पद पुरुसकार है इसकी सुरुवाद भारत में कब की गई थी तो इसकी जो सुरवात है वो 1954 में की गई थी और यहां पर मैं आपको बता दू कि जो पद पुरुषकार होता है उसका जो सही क्रम है वो क्या होता है ये भी काफी बार आपको एक्जाम में पूछा जा सकता है कि पद पुरुषकार का जो क्रम है सही क्रम क्या होता है ये आपको बताना है तो सबसे पहले स्थान पर होता है दोसो भारत रतना सेकंड पर होता है पदम विभुशन और थर्ड पर होता है पदम भुशन और फूर्थ पर होता है पद श्री तो ये चारो क्रम को आपको याद रखना है और साथी दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो पहली बार भारत रतन पुरुसकर किसे दिया गया था तो यह दिया गया था 1954 में और यह तीन लोगों को दिया था किसको किसको तो सीवी रमन, राजगोपलाचारी और राधा करशनन मतलब सर्वपली राधा करशनन इन टीनों को 1954 में पहली बार भारत रतन पुरुसकर से समानित किया गया था यहाँ पर दोस्तों बात हो रही है असम की तो बात कर लेते हैं अशम राजजी की राजदानी दीसपूर है और यहाँ के मुख्य मंत्री बने है दोस्तों हमत विश्वा सर्मा बात करें यहाँ के गवर्नर की तो यह जगदीस मुख्य है और यहाँ के जो मुख्य नादीस है वो सुदान सु धुलिया है लोग सभा सिट 14, राजज सभा सिट 7 और विधान सभा सिट 126 है और बिहू जो होता है वो अश्म राजज का प्रसिद्य तेवहार में से एक है यह भी आपको याद रखना है अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट कोशन की ओर तो कोशन है कि 8 जुन 2021 को किसे चुनाओ आयुक्त निक्त किया गया है तो यह निक्त किया है दोस्तों अनुक्चंद्र पांडे को यहाँ पे correct answer क्या हो जाएगा option 2 और यह है दोस्तों अनुक्चंद्र पांडे जिने हाली में चुनाओ आयुक्त की रुप में निक्त किया गया है तो यहाँ पे दोस्तों कुछ important point है वो discuss कर लेते जैसे कि मुख्य निर्वाचन आयुक्त की जो निक्ती है वो कौन करता है तो इसकी निक्ती की जाती है दोस्तों राज़पति के द्वारा next है कि सम्विदान के किस भाग में निर्वाचन आयुक के बारे में बताया गया है तो ये भाग पंद्रा है ये भी आपको याद रखना है और next point है कि सम्विदान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयुक के बारे में बता गया है तो ये article है दोस्तो 324 next point है कि भारत में निर्वाचन आयुक की जो इस्थापना है वो कभी की गई थी तो इसकी इस्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी और इसलिए दोस्तो 25 जनवरी को प्रतेकवर्स रास्टिय मतदाता दिवस के रुप में मना जाता है और यहां पर दोस्तो बात करें कि जो भारत क के पहले निर्वाचन आयुक्त थे वो कौं थे तो यह थे कुमार सेन यह भी आपको याद रखना है और दोस्तो वरतमान में हम बात करें तो हमारे जो डेस के मुख्य चुनाओ आयुक्त है वो कोन है सुसिल चंद्रा और बात करें चुनाओ आयुक्त की तो यह राज्यु क यहां पर correct answer हो जाएगा दोस्तो option one और यह है दोस्तो वैलेरिया लुई सेली तो दोस्तो यह जो मेक्सिको की लेखी का है वैलेरिया लुई सेली इनका जो उपन्यास है lost children अर्चू इसके लिए इनने Dublin साहित पुरुसकर 2021 से भी समानित किया गया था और जो Dublin साहित पुरुसकर यह अंग्रेजी में लिखित या अनुवादित उपन्यास को दिया जाता है तो याद रखना है आपको कि जो वैलेरिया लुई सेली है इनने Dublin पुरुसकर 2021 से भी समानित किया था अगला कोशिने कि किस देश ने क्रिप्टो करंसी बीटकोईन को देश की वैद मुद्रा गोशित किया दोसो अल सालवाडोर ने यहां पर करेक्ट अंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर तो अल सालवाडोर वीश्व का पहला देश बन गया है जिन्होंने बीटकोईन मतलब जो बीटकोईन क्रिप्टो करंसी है इसको वैद मुद्रा घुसित किया है तो दोसो यह जो क् ग्लोबल लिवेबिलिटी रेंकिंग 2021 है इसमें पहले स्थान पर कौन सा सहर रहा है तो इसमें पहले स्थान पर रहने वाला सहर है दोसो ऑकलेंड जो की न्यूजिलेंड में इस्तित है राइट अंसर क्या हो जाएगा यहां पर दोसो ऑप्शन फोर तो यहां पर दोसो बा गलोबल लिवरिबिर टी इंडेक्स अ है इसे जारी कोण करता ए तो इसे जारी करता है इक्वुनमैंक्सट्र इंटेलिजेंस यूनिट जो कि लंडन की है तो पाल इस थान पर है धूत अौ्कलीड जो की न्यूजिलेंड की राजदानी है और शेकन पर है जो जो कि जापान, जापान का सहर है और सबसे खराब इस्तिती है दोस्तों सीरिया की जिसकी राजी दमिस्क है और यहां के मलब रहने योग्गी की जो सहर में सबसे खराब इस्तिती है वो 140 वे इस्तान पर किसकी है दोस्तों वो है सीरिया के दमिस्क की तो याद रखना है आपक question की ओर तो question है कि the times 50 most desirable women 2020 की सूची में कौन सी भारती अभिनेत्री सिर्ष पर रही है तो इसमें रही है दोस्तो रिया चक्रवती यहां पर correct answer हो जाएगा option 4 और यह है दोस्तो रिया चक्रवती तो the times 50 most desirable women 2020 की जो सूची है इसको जारी कर दिया गया है और इसमें विभी ने चेत्रों में जो 40 से कम उम्रे की महिला है उनको सामिल किया गया है तो times most desirable women 2020 की सूची में रिया चक्रवती ने पहला इस्तान प्राप्त किया है क्योंकि दोस्तो यह चर्चा में इसलिए 2020 की तो यह है दोस्तो सुसांत सीह राचपुत तो दोनों पॉइंट आपको याद रखने है और आज का जो लास्ट कोशन है कि RBL Bank के फिर से MD और CO कौन बने है तो यह बन गए है दोस्तो विसवीर आहुजा यहाँ पर correct answer हो जाएगा option 1 और यह है दोस्तो विसवीर आहुजा जिने हाली में RBL Bank के फिर से MD और CO निवक्त किया गया है तो दोस्तो यह जो RBL Bank है इसकी इस्तापना 1943 को की गए थी जिसका मुख्याल है मुंबई महारास्ट में इस्तित है और MD और CO बन गए है विसवीर आहुजा टेग लाइन की बात करें इसकी तो यह अपनों का bank यह भी आपको याद रखना है और आज का जो question of the day है आपके लिए दोस्तों कि हाली में असन राइफल्स के महा निदेशक का जो पदवार है वो किसने समाला है इसका सही जावब आपको कमेंट सेक्शन में देना है तो आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर एंड होता है अगर यह वीडियो लेक् यह वाज़ इस वाज़ इस वीडियो